जो एक दम पीछे भी अकले अकले बैट गए हैं सब नीचे है जाईए देखिए सारा तामजाम बड़ा टेंपररी होता है भई अगर ये गिरा तो यहां के लोग भी परिशन होंगे आपका भी हावत खराब होगी पहले नीचे उतरिये उसके बाद मैं भाशन आगे करूँगा मेरे लिए मेरे भाशन से आपकी जिंदगी ज्यादा मुल्यवान है वो जो लास में दो लोग कंबे भे नीचे आओ भई तो जरा पीछे एक दम आखिर मैं नीचा हो यह समरी चाहिए भई जरा सिक्यूरिटी के जो लोग है जरा चिंता करें आपको नीचे आना पड़ेगा भई आपको नीचे आना पड़ेगा मैं आपकी जिंदगी को कुछ भी हो जाए यह मेरे लिए बरदास नहीं होगा आप मेरे अपने हैं मैं आपको कैसे परचान देख सकता हूँ अब आपने मुझे देख लिया है अब सुनना है तो हम नीचे आएंगे तो अच्छा सुना ही देगा देखिए जगा छोटी ही पर गई है मैं देख रहा हूँ बहार भी लाखों की तादार में लोग खड़े हैं उसाइद सुन भी नहीं पाते हूँगे लेकिन यह नहीं करने दूगा मैं आईए नीचे शाबाज बहुत समझान है सब नोजवान हाँ शाबाज आभी एक रहा गया उदर आज़े यह भई दल दी जरा उनको नीचे लाइए अब वो चड़तों गए लेकिन परेशान है कैसे उतरे हैं हाँ शाबाज नीचे आज़ाओ भई नीचे आज़ाईए आईए जिन नौजवानों को मैंने नीचे उतारा है अगर उनको उनके स्वमान को अगर कोई चोट पहुँची है तो मैं उनकी शमा मानता हूँ लेकिन आप सब आप सब मेरे परिवार के सदस्य है और इसलिए इतने प्यार से परिवार के सदस्य को कहने का मेरा भी तो हग बनता है ना भारत माता की भारत माता की बाबा हंसनात की बाबा हंसनात की बाबा महेंदरनात की ये पवित्र धर्ति पर हम रवा लोगन के बंदन अभिनन्दन करताने महराज गंजने सिवान ने अपने जोच से पूरे भारत में संदेश दे दिया है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार मैं आज इतना खुश हूँ खास करके इतनी बड़ी तादाद में माताओं बेहनों को मैं देख रहा हूँ माताओं बेहनों का ये आशिरवाद ये मेरी बहुत बड़ी उर्जा है और ये समय तो गर में काम का होता है उसके बावजूद भी इतनी बड़ी संक्या में माताओं बेहने आशिरवाद देने आई है जीवन में इससे बड़ा सववाद के क्या होता है भाई साथियों मेरा ये बहुत सवभाग्य है कि इन दिनों मुझे देश के कौने कौने में देश वाचियों के दर्शन करने का सवभाग्य मिला है पूरे देश में मैं मात्रू सक्ति का जो जज़बा देख रहा हूँ माताओं बेहनों का जो प्यार देख रहा हूँ हमारे नवजवानों का जो उच्छा देख रहा हूँ गाह हो गरीब हो किसान हो एक प्रकार से सारा देश देश के उजवल भविश्य के लिए संकल्प बद्ध हो चुका है और मैं भी आपको गारंटी देता हूँ मैं आपके लिए दिन रात महनत करूँगा पहले से भी ज़्यादा महनत करूँगा क्योंकि मुझे आपके लिए आपके भविश्य के लिए आपके बच्चों के भविश्य के लिए विश्शित बिहार बनाना है विश्शित भारत मनाना है भाई यो बेनो गरीब से गरीब माबाब भी हमेशा चाहता है कि जाने के बाद बच्चों को कोई विरासत में देख करके जाए हर एक के मन में रहता है कि कोई विरासत छोड़के जाए भाई यो बेनो मोदी एक ऐसा इंसान है जिसे अपनी कोई विरासत नहीं है मेरे लिए तो आप ही मेरी विरासत है आप ही मेरे वारिस है मेरा और कोई वारिस नहीं है और इसलिए मुझे आपका और आपके बच्चों का उजवल भविष्य बनाने के लिए अपने आपको खपा देना है मैं नहीं चाहता कि आपके अपने जीवन में आपने जो कस्ट भोगे उसका रत्ती भर भी आया हूँ आपके आसिरवाद मांगने के लिए आया हूँ भाई वहाँ कोशिज मत करो भाईया प्लीच वहाँ कोई जगाई नहीं कहा जाओगे अब आप मुझे देख नहीं पाओगे सुन सकते हो जी ये स्क्रीन पर कुछ दिखाई दे तो देखिए आप मैं जानता हूँ संख्या बहुत ज़्यादा है आपको तकलीब होती होगी मैं आपकी तकलीब लेए मैं खुद थमा मांगता हूँ लेकिन आप जहां है भाई रहिए आगे आने की कोशिज मत किजिए भाईया मेरा तो सवभाग्य है कितना कश्च उठा करके आप हमें आशिरवाद देने आए है भाईय बहनो आपके उजवल भविश्य के लिए देश को केंद्र में फिर एक बार मजबुत सरकार चाहिए भाईय और बहनो जैसे जैसे चार जुन पांस आ रहा है मोदी के लिए इंडी वालों की गालियों और बद्दुआओं के संख्या जरा बढ़ती ही जा रही है इनसे बरदास्त नहीं हो रहा कि मोदी को देश की जनता अगले पांस साल के लिए फिर से चुनने जा रही है जिनोंने बिहार को जंगल राज दिया नवजवानों को पलायन दिया परिवारों को गरीबी दी जिनोंने बिहार के लोगों को मारा तरपाया माताओं बहनों का जीवन बरबाद किया जो लोग आकंठ प्रस्टाचार में डूबे है जिने अदालत ने गोटाले का दोशिद साबित किया है इन लोगों की आँखों में मोदी 2400 गंटे खटकता है लेकिन इनकी लाग कोशिशों के बाद भी मैं आपकी सेवा में डटा रहूंगा मैं दिल से जनता की सेवा करता हूँ इसलिए देश की जनता से मेरा दिल का रिष्टा है दिल का रिष्टा है और इसलिए हर दिल में आज हर दिल में मोदी है और तभी तो पुरा देश कहता है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार साथियों ये भूमी मेधा की भूमी है राष्ट भक्ती की अविरल गंगा यहां बहती है राजेंद्र बाबु जैसे अनेक सपूत इस धर्ती ने देश को दिये है ऐसी समर्द प्रतिभावाली धर्ती की पहचान कॉंग्रेस और आरजेडी के कूकर्मों ने रंगदारी टेक्ष के लिए बना दी थी इंडी वालों ने पहले तो यहां से उद्योग व्यापार का पलायन करवाया और अब यह लोग बिहार के परिस्रमी सात्यों का अपमान करने में जूटे हैं पंजाब में कॉंग्रेस के एक नेता है दिल्ली में कॉंग्रेस के साही परिवार के यह खासम खास है पंजाब के कॉंग्रेस के यह नेता कहते है कि बिहार के लोगों को पंजाब में बहिशकार करना चाहिए यह कॉंग्रेस वाले नेता बोल रहे हैं और अर्जेडी वाले इनके साथ यहां आपसे वोट मांग रहे हैं वो कहते हैं कि बिहार के लोगों को ना पंजाब में गर खरिदे देना चाहिए ना ही पंजाब में बिहारियों को कोई अधिकार देना चाहिए बिहार के लोगों के लिए इतनी नफरत इन लोगों के दिल दिमाग में बरी पड़ी है क्या आपने कॉंग्रेस के साही परिवार से सुना कि बहुत ये इनका मंत्री बोल रहा है गलत बोल रहा है उनका नेता बोल रहा है गलत बोल रहा है ऐसा नहीं बोलना चाहिए नहीं बोल रहा है यहां आरजेडी के लोगों ने तो कान में रुई ठुस लिये रुई बिहार की मान मरियादा बिहारियों का सम्मान इंडी गड़बंदन वालों के लिए कोई माइने नहीं रखता मैं गुजरात में था वहां का मुक्किमंटरी था लेकिन बिहार जब अपने सो साल मना रहा था मैंने बिहार से अनेख महनुभाओं को गुजरात में भुला करके उनका सम्मान किया था जब डीमके के लोगों ने बिहारियों को गाली दी जब तेलंगना के कॉंग्रेस के नेता ने गालिया दी तब भी ये शाही परिवार अपने होटों पे ताले लगा करके बैठ गया था क्या इन्हें जिन्हों ने बिहार का अपमान किया जो दिन रात बिहारियों का अपमान करते हैं क्या ऐसे कॉंग्रेस और उनके साथियों को आर जेडी और उनके साथियों को आपका एक वोट भी मिलना चाहिए क्या पूरी ताकत से बताइए एक वोट भी मिलना चाहिए क्या एक वोट भी मिलना चाहिए क्या अरे बोड़ तो छोड़ो इनको सजा होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए इस बार चुनाओ में NDAK पार्टियों का बटन दबाकर ऐसी सजा दो ऐसी सजा दो सब पोलिंग मुथ में साफ हो जाए करेंगे भाई और बेहनों कॉंग्रेस का सही परिवार तुकडे तुकडे गेंग को पाल पोस रहा है कॉंग्रेस और उत्तरफुर्वी भारत से ये उत्तरफुर्वी भारत के लोगों से बदला के लेने की मिजाज में है आपने कॉंग्रेस को यहां से साफ कर दिया और इसलिए ये आपसे बदला ले रहे है ये भारत को एक करने वाले भगवान राम का विरोध करते हैं अयोध्या में राम मंदिर बना आपका गवरोव बढ़ा के नहीं बढ़ा आपका माथा उंचा हुआ के नहीं हुआ आपको संतोज हुआ के नहीं हुआ राम लला को अपना घर मिल गया आप खुश हुए ग नहीं हुए ये आरजेडियो कॉंग्रेज वाले दुख ही है बताओ जीस कॉंग्रेज आरजेडियो की राजरिती भारत के टुकडे टुकडे करने वाली है उसको साफ करने की जिम्मेदारी महराज गंज की भी है और सिवान की भी है बाई और बैनों कॉंग्रेज आरजेडियो वार उसके साथियों ने हमेशा इस देश को पीछे ले जाने का खेल खेला है ये खुद लाखों करोड के मालिक हो गए और जंता रोटी कपड़ा मकान के लिए जूजती है इंडी गडबंदन का मंच राजनितिक मंच नहीं लाखों करोडों के गोटाले बाजों का सम्मेलन है ब्रस्टाचार का अतापता उसका नाम है इंडी गडबंदन इनके मंच पर करीब 20 लाख करोड रुपिये के गोटाले बाज एक साथ बैठते हैं जब यह इखटा होते हैं तो इन में तीन बुरहियां तीन बुरहियां एक दम साप नजराती है कोई अपास नहीं है यह तीन बुरहियां यह इंडी गडबंदन के सब में समान है यह तीन क्या बुरहियां है यह इंडी अलाइस वाले गोर गोर कमिनल है सत प्रतीशत सामप्रदाइख है दूसरा यह इंडी अलाइस वाले गोर जाती वादी है सत प्रतीशत जाती वादी है और तीसरा यह इंडी अलाइस वाले गोर परिवार वादी है शाथ प्रतिशत परिवारवादी अपने बेटे बेटी के सिवा कुछ करना ही नहीं ये वो लोग है जिनकी सरकारों में देश सामप्रदाइक्ता की आग में जले ये वो लोग है जिनोंने सालों तक देश को जातिवाद में बाट कर पिछड़ों का हक मारा है ऐसे लोग बस देश बाट सकते हैं ऐसे लोग देश का खजाना लूट सकते हैं लेकिन देश को आगे नहीं ले जा सकते साथियों मोदी ने अपने दस साल में पचीश करोड गरीबों को गरीबी से बाहार निकाला है आखिर इंडी गट बजन वाले अपने साथ साल में ऐसा क्यों नहीं कर पाए इन लोगों ने गरीब को गरीब रखा ताज उसके साही परिवार की जैजैकार होती रहे कॉंग्रेट ने देश के कानूनों को ऐसा बनाया जिससे गरीब असाहय हो उसे किसी दूसरे की मदर लेनी पड़े साथियों हमारे हाँ आज भी जो पुलिस की व्यवस्ता है वो अंग्रीजों की बनाई हुई है पहली बार मोदी ने उसको बदलने का साहच किया पुरानी व्यवस्ता के कारां गरीब सालों साल जैल में सरता रहता था लेकिन आतंकवादी अपरादी ब्रस्टाचारी लूटे रहे बड़े बड़े वकिल करके जैसे तैसे जेल से बाहर निकल जाते थे अब ऐसा नहीं होगा अब मोदी दंड सहीता की जगन नयाई सहीता लेकर आया है इसे सामान्य जन को तेजी से नयाई मिलेगा अब आतंक्यों का आपको लूटने वालों का बचना और मुश्किल हो जाएगा साथियों यहां इतनी बड़ी संख्या में हमारे साथी खेती से जुड़े हैं किसान है दस साल पहले तक एक भी रुपिया किसानों को कॉंग्रेस सरकार से मिलता था क्या पी-म किसान सम्मान निज़ी से सीवान के किसानों को अपतर करीब बारा सो करोड रुपिये मिल चुके हैं सारण के भी किसानों को पंदरा सो करोड रुपिये मिले हैं सिर्फ पांच साल में ही इतना पैसा मिला है वो सीधे सीधे उनके खाते में गया है बाई और बेहनों गरीब का ये बेटा आज आपके जीवन को आसान बनाने के लिए दिन रात मेहनत कर रहा है आज करोडों गरीबों को मुप्ता नाज मिल रहा है आज गर गर नल पहुँचा है बिजली पहुँची है टोईलेट हुआ है मोदी ने सस्ता सिलिंडर बेहनों तक पहुँचाया है मुझे बेहने बताती है कि मुप्त इलाज की योजना से उनको बहुत फाइदा हुआ है साथियों पक्का घर तो गरीब का सबसे बड़ा सपना होता है अभी तक बिहार में करीब 40 लाज पक्के घर गरीबों को मिल चुके हैं और मेरा एक काम करोगे जड़ा हाथ उपर करके बताओ मेरा काम करोगे दीला डाला ने पूरी ताकत से बताओ करोगे करोगे अच्छा अभी आप गाउं गाउं जाते होंगे हर मौनले में जाते होंगे लोगों से मिलते होंगे अगर आपको गाउं में अभी भी कोई जुग्गी जोपड़ी में रहता है कोई मिट्टी की छोटी सी खोली बना करके रहता है उसको मिल करके कह देना कि हम मोदी जी की तरफ से आए हैं उनको कह देना कि हम मोदी जी की तरफ से आए हैं और चार जुन के बार तीसरी बार जब मोदी की सरकार बनेगी तो जिनका घर भी कच्चा है मोदी उसको पक्का घर देगा मेरी तरफ से बता दोगे मेरे लिए तो आप ही मोदी है आप बता देंगे ना काम हो जाएगा साथियों मोदी ने तीन करोड नए घर बनाने की गारंटी दिये इसलिए आप बता दीजिए और उसको कहिए जो तीन करोड घर बनेंगे ना उसमें उस परिवार का भी घर होगा और आप ये भी जान दीजिए ये जो आपको गर मिलेगा उसमें गर की रजिष्टी गर की महिला के नाम पर होगी मकान की मालकन महिला होगी भाईजों और बहनों यहां मारी बहुत सारी बहने सखी मंदलों से दीदियों के समू से भी जुड़ी है महिलाओं के हैसे सभी समूओं के लिए आने वाले पाँच साल समूरुद्धी लेकर आने वाले बहने ड्रोन पाइलोर बनेगी और ड्रोन से खेती करके कमाई करें यह योजना मोदी ने बनाई है मोदी की गारंटी तीन करोर बहनों को लगपती दीदी बना लेकी है जब माता और बहनों के आई बढ़ेगी तो परिवार की गाउं की खरिच्शक्ती बढ़ेगी यही तो विक्सित भारत का रस्ता है साथ या आपको वोट सिर्फ MP चुनने के लिए नहीं है आपका वोट एक मजबुद भारत के लिए मजबुद PM चुनने का भी है और इसलिए महराज गन से हमारे साथी जनार गनसी सिगरिवाल जी सिवान से बहन विजय लक्ष्पी जी और गोपाल गनसे आलोग कुमार सुमंजी को जादा से जादा वोटों से जिताना है जिताएंगे गर-गर जाएंगे जादा मजदान कराएंगे अच्छा मेरा एक काम करेंगे मेरा एक काम करेंगे क्यों ठंडे पड़ गए भाई इनकी लिए तो बड़े उत्साह से बोल रहे हो इनकी लिए बोला तो हाथ उपर कर दिया मेरे लिए बोला तो हाथ दीचे हो गया मेरा एक काम करोगे पका करोगे यहां से जादा से जादा गरों में जाना जादा जादा परिवारों में मिलना और सबको जाके कहना कि अपने मोदी जी आये थे मोदी जी ने आपको जैस्री राम कहा है मेरा जैस्री राम हर गर में पहुँचा दोगे हर परिवार में पहुँचा दोगे बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद अब मैं म्यूजिक ऑपरेटर से आगरा करूंगी अब आप पुता दे एक बार फिर से पीय मोदी ने इंडिया लाइन्स पर हमला बोला है जनसभा को संपोधित करने के दर्मियान उन्होंने इंडिया लाइन्स पर हमला बोला जिसमें महराज गंज में पीय मोदी चुनावी जनसभा को संपोधित रहे थे और साथी साथ उन्होंने का विहार की लोगों को गाली देते हैं इंडिया लाइन्स के नेता और कॉंग्रेस इस पर चुप रहती है इन्हें एक भी वोट नहीं मिलनी चाहिए इन्हें तो सजा मिलनी चाहिए तो यह बड़ी बात है पीम मूदी की जो उन्होंने जन्सभा के दोरान कही है और यहां रुकरेक छोड़े से ब्रेक के लिए जल लोटते हैं वापस उसा बैठा जी